उट किस करवट बैठ जाए किसी को नहीं पता दोस्तों आपने उट वाली कहवत तो सुनी ही होगी कि देखना उट किस करवट बैठ हीगा आज मैं आपको इसी कहवत के ऊपर एक कहानी सुनाने जा रहा हूँ ये कहनी आपको जीवन के कुछ अनमोल गुर सिका कर चाहेगी मित्रो पुराने समय की बात है किसी कस्वे में एक बाजार लगती थी आसपास के दुकंदार लोग बाजार में दुकाने लगाने के लिए अपना अपना सामान उट खचर बैल गारी में भर कर बाजार में ले जाती थी और बाजार में दुकाने लगा कर उन्हें बेचती थी उसी बाजार में एक किसान सबजी बेचने ले जाता था और एक कुमार अपने मिट्टी के वरतन बेचने ले जाता था दोनों के पास अपना सामान ढोने का कोई सादन नहीं था इसलिए उन दोनों ने मिलकर भारे का एक उट कर लिया था पहले तो भी अलग-अलग अपना सामान बैल गारी और खचर में भरकर ले जाते थी तो एक अकेले को ही भाड़ा चुकाना पड़ता था इसलिए उन्हें मुनाप़ा कुछ कम हो पाता था अपने भाड़े का खर्च बचाने के लिए दोनों ने मिलकर एक उट को कर लिया कि एक ही वार में हम दोनों का सामान बाजार में पहुँच जाया करेगा और जो भाड़ा बनेगा उसको दोनों लोग आधा आधा चुका दिया करेंगे उट से सामान ले जाने का आज उनका पहला ही दिन था किसान ने उट की एक और खजी में अपनी सबजी अलाद ली दूसरी और कुमार ने अपने मिट्टी के वर्तन भर लिये उट बाला उट की रसी पकड़ कर आगे आगे चलने लगा और बे दोनों उट के पीछे पीछे चल दिये दोनों बड़े खुसी में चले जा रहे थी कुछ दूर आगे चलने पर उट ने अपनी गर्दन घुमाई तो उसने देखा कि उसकी एक और हरे हरे पत्तों माली सबजियां लटक रही है उट की गर्दन तो लंबी होती ही है उट ने क्या किया? अपनी गर्दन घुमाई और खजी में से कुछ सबजियों के पत्ते तोड़ कर खा लिए किसान को ये देखकर बड़ा लगा कि उट उसकी सब्जियों के पत्ते खा रहा है उसने उट बाले से कहा अरे भाई आपका उट मेरी सब्जियों को खा कर सारी सब्जियां खराब करतेगा किरपे अपने उट की रख्षी को खीच कर रखिए उट बाले ने क्या किया उट की रसी को खीच कर पकड़ लिया मंगर उट को तो सबजियों का स्वाद लग गया था वो कहा मानने बाला था उट बार बार अपनी गर्दन घुमा कर खजी में से सबजियां खीच लेता था यह देखकर किसान को बड़ा बुरा लग रहा था कि बाजार तक पहुंचते पहुंचते यह उट उसकी आदी सबजियां खा जाएगा वेचारा किसान तो अपनी सबजियों को देखकर बहुत परिसान था लेकिन किसान की सबजियों को खाता हुआ देखकर कुमार को बड़ा अनंदा आ रहा था किसान का नुक्सान होता देखकर कुमहार दात फाड़ फाड़ कर हस रहा था वो किसान के मजा कोड़ाने लगा अक्सर लोग आज कल यही करते हैं उन्हें दूसरे का नुक्सान होता देखकर बड़ा आनंद आता है पर जब खुद पर बीती है तो सर पीट पीट कर रोते हैं लोग दूसरे के बुरे में भी अपना सुक तलासते हैं ऐसे ही लोग मुसीबत में पढ़ने पर बहुत बुरे पच्ताते हैं इधर किसान तो अपनी सबजीयों को देखकर बड़ा दुखी हो रहा था पर कुमार उसकी मजाक बनाए जा रहा था कुमार का ये बरताव किसान को अच्छा नहीं लगा धीरे धीरे किसान की आदी सबजीयां उटने खा डाली थी अब तो सबजीयों वाली खजी जब आदी खाली हो गई तो खजी का भार वरतनों की ओर अधिक हो गया बरतनों के भार से वो अपनी ओर नीचे को जूल गई यह देखकर अब तो कुमार को चिंता सताने लगी सोचने लगा अगर उट बरतनों की ओर बैठ गया तो उसके सारे बरतन फूट जाएंगी अब क्या होगा किसान ने भी कुमार से कहा मित्र तो मेरे नुकसान को देखकर मेरी बहुत मजाक उड़ा रही थी अब यह देखना है उट किस करवट बैठता है हो सकता है भगवान तुमारी करनी का दंड तुम्हें बाजार में पहुशते पर ही दे दे अपने नुकसान के बारे में सोचकर कुमार का चेहरा उतर किया वो भी उट के बैठने को लेकर बड़ा चिंतित होने लगा मित्रो कुछ समय बाद उट जब बाजार में पहुँचा तो सामान उतारने के लिए उट वाले ने अपने उट को बैठाया एक और बरतनों का भारा दिक था इसलिए उट उसी करवट से बैठ किया परिणाम ये निकला कि कुमार के सारे वरतन उट के नीचे दब कर फूट गई अब तो कुमार अपना सर पकड़ कर बैठ कर रोने लगा कुमार को अपनी गलती समझ में आ गई कि उसने किसान का नुक्सान देखकर उसकी हसी उड़ाई थी इसलिए उसका नुक्सान हुआ है इसलिए तो कहते हैं हम चाहे कितने ही बड़े धनबान बन जाए हमें कभी किसी गरीब की मजाक नहीं बनानी चाहिए ना किसी का बुरा होता देखकर हसना चाहिए बुरा बक्त किसी पर भी आ सकता है क्योंकि कहते हैं धन, चाया, योबन और स्वामित ये कभी इस्तिन नहीं रहती परिस्तितियां हमेशा बदलती रहती है आज यदि आप किसी के बुरे बक्त में उसका उपहास उड़ाओगे तो परमात्मा कल को आपके साथ भी यही इस्तिति बना सकता है इस बात को गहराई से समझ लीचिए मित्रो इस सम्मंद में मैं आपको एक और कहानी सुनाता हूँ ध्यान दे कर सुनना एक आदमी बहुत ही परिसान था बीमारियों ने उसके सरीर को गहर रखा था पर वो उनका इलाज कैसे कराता क्योंकि उसके पास पैसे ही नहीं थे उसकी गरीबी यहां तक पहुँच गई थी कि कई दिन से उसने खाना भी नहीं खाया था एक दिन हम्मत करके वो उठा और जैसे तैसे एक बड़ी हवेली के सामने पहुचा यह हवेली एक ऐसे आद्वी की थी जिसका रोजगार बहुत बड़ा था और जिसके पास सारे सादन थे उस परिसान आद्वी ने जोर जोर से पुकार मचाई और अपनी बीमारी तता भूक का बखान किया उसकी पुकार सुनकर हवेली का मालिक निकल कर बाहर आया और गुस्य से बोला क्यों बे भीक मांगते तुझे सरम नहीं आती भगवान ने तेरे इतने अच्छे हाथ पैर बनाए है कमा कर क्यों नहीं खाता परेशान आदमी ने कहा सेठ जी आपकी बात बिलकुल ठीक है कमा कर खाने में ही आदमी की सोवा होती है पर लंबी बीमारीयों के चलती मैं बहुत मजबूर हो गया हूँ नहीं तो मैंने सारी उमर अपने पसीने की ही कमाई खाई है हवेली के मालिक को दया के बदले उस पर गुस्सा आ किया और उसने बहुत पूसे भला बुरा कहा उस आदमी में कहीं और जाकर सायता मागने की भी तागत नहीं थी इसलिए वो बार बार गिड़गडा कर उस सेठ से ही सायता मांगता रहा इस पर हवेली के मालिक को और भी जादा गुस्सा आ गया उसने अपने नौकर को हुकम दिया कि वो इस गंदे आदमी को धक्का देकर उसकी हवेली की सामने से हटा दी मित्रो सेट की आग्या में बंधा वो नौकर उस गरीब लाचार आदमी को धक्के मार कर सेट की हवेली से बाहर कर दिया धीरे धीरे समय बतला परिस्तिती बतली कई बर्स वीत गए एक दिन की बार एक बड़ी हवेली के सामने एक आदमी ने रात के समय पुकार लगाई मैं बहुत भूका और परिशान हूँ सहाब मेरी मदद करू हवेली के मालिक ने अपने नौकर को बुला कर कहा देखो तो भाई कोई भूका और परिशान आदमी मालुम पढ़ता है एक काम करो उसे उसे अंदर बुला कर लाकर धंग से बैठा कर उसे खाना खिला दो और उसकी और कोई जरूरत हो तो उसे भी पूरा कर देना मित्रो नौकर ने उसे बरामदे में बैठाया तब उसकी जरूरत पूछी उसने कहा मैं दो दिन से भूका हूँ इस समय खाना ही मेरी सबसे बड़ी जरूरत है नौकर ने उसे भर पेट खाना खिलाया और खाना खिलाते खिलाती वो आखों में आसू भर कर रोने लगा मित्रो अपने आसूं को लेकर वो हबेली के अंदर गया तो उसके मालिक ने देखा कि नौकर की आखों में आसू आ रही है मालिक ने पूछा किया बात है तू क्यों रो रहा है नौकर ने कह मालिक जिसे आपने खाना खिलवाया है कुछ साल पहले यही बहुत बड़ी हवेली का मालिक था और अपने सहर के बड़े आद्मियों में गिना जाता था उन दिनों मैं इनके पास नौकरी करता था तूने उस हवेली के मालिक को तो पहचान लिया पर मुझे नहीं पहचाना देख मेरी तरब मैं बही भूका और भीमार आदवी हूँ जो उस दिन इसी सेट के दरवाजे पर मदद मांगने के लिए गया था पर इसके हुकम से तूने मुझे धक्का देकर वहां से हटा दिया था बदला कभी नहीं छूटता है मनुस को कभी अपने बड़े होने का अभिमान नहीं करना चाहिए मित्रो ये कहानी तो पूरी हो गई और हम सबसे ये कहे गई कि जिन्दगी का सही रास्ता ना तो ये है कि हम जब सपल हो जाए धनी बन जाए स्रिष्ट पदपर बैठ जाए तो घमंड से फूले ना समाए और ना सही रास्ता ये है कि हम जब असपल हो जाए बुरा भक्त आ जाए तो हम घबरा जाए हिम्मत हार बैठे बास्तिविक सही रास्ता तो ये है कि बुरे बक्त में हिम्मत से काम ले अपने अंदर धैरिये बना कर रखे और हमारे अच्छे बक्त में किसी का तरसकार करने की बजाए हम उसकी मदद करें जो उन दिनों बुरे दौर से गुजर रही हो यदि परमात्मा ने सब सुक दिये है तो उन्हें पाकर कभी उनमत मत होना खास करके इन साथ चीजों को पाकर तो कभी उनमत होना ही मत नमबर एक क्रोध से नमबर दो बिध्या से नमबर तीन सूर्मीरता से नमबर चार धन से नमबर पांच बड़े कुल से उत्तम कुल से नमबर छे बल से नमबर सार सम्मान से ये साथ ओग अपना ही एहित करते हैं उन्मत कहते हैं पागल या मतवाला या सन की आदमी क्रोध से उन्मत दूसरे को तो पीड़ा पहुचाता है साती सात परिडाम उसके लिए भी नुक्सान दय होता है बिद्या से उन्मत पुरुस अपने पिरिये सुप चिंतकों के उपदेश को नहीं मानता और अपने साथ होने वाले अनर्थ को भी परोपकार के समान समझता है सूर बीर्ता से उनमत पुरुस अज़ सीग्र ही सत्रूओं के व्यों में फस जाता है और उनका त्रसकार करने के कारण उसे प्रार त्यागने पड़ते हैं धन से उनमत पुरुस अपनी बुराई, निंदा और अपमान को नहीं समझता कुल से उनमत पुरुस संपूर स्रेष्ट जनों का त्रसकार करता है और निंदित कामों में अपनी बुद्धी को लगाता है बल से उनमत पुरुस हर समय लड़ने के लिए उताबला रहता है ऐसा व्यक्ति अपने बल से सब को कष्ट देता है मान्चे उन्मत पुरुस संपूर जगत को तिनके के समान समस्ता है और सबसे आयोग होने पर भी उचे आसन की इच्छा करता है दोस्तों ये थी बहुती महत्पूर बाते जिनको मनुस को हमेशा याद रखनी चाहिए तो चलिए इस वीडियो के विसे में आपके क्या विचार है अपनी कीमती राय कमेंट बॉक्स में जरूर देना मिलते हैं आपसे अगली कहनी में एक और चर्चा के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जैस्रीकृष्णा